तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Hindustan Loader ka break shoe कैसे चेंज करते हैं, पार्ट्स बाय पार्ट्स कैसे लगाते हैं और कैसे खोलते हैं और उनका नाम क्या है, सब कुछ फुल डिटेल्स मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं दोस्तों। सो प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहेगा ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, आपको एक गमला ले लेना है, अच्छा वाला सफा साफ हो, कोई भी जगह ले लेना है जो साफ हो, उसमें कचरा नहीं होना चाहिए। और ऑयल को ड्रेन कर लेना है दोस्तों। अगर सर्विसिंग को सर्विसिंग किए हुए मतलब चार पाँच दिन हो रहा है, आपको ऐसा लग रहा है कि तेल को वापस फिर से डाल सकते हैं, तो उसी तेल को फिर वापस डाल दीजिएगा, नहीं तो नया तेल डालना है दोस्तों। उसके बाद हमको क्या करना है दोस्तों, ये प्लानिटरी ट्रांसमिशन का जो प्लेट है उसको खोल लेना है। जो खोल रहा था उसको खोल लेने के बाद एक्सेल को निकाल लेना है दोस्तों। ये देखो, ये जो बीच में जो दिख रहा है चक्री टाइप का गियर बोलते हैं, और इसमें एक लंबा सा रॉड आएगा, इसमें अटैच होके इसको एक्सेल बोलते हैं दोस्तों, जो कि जाके डिफरेंशियल में लगता है, इसको एक्सेल बोलते हैं। इसको निकाल लेना है। ये देखो निकाल रहा है अभी भैया, ये देखो ये आ रहा है, बाहर आ रहा है, ये आ गया, ये हमारा हो गया एक्सेल दोस्तों, इसको एक्सेल बोलते हैं। एक्सेल को निकालने के बाद दो, बाद दोस्तों आपको क्या करना है, व्हील पाना ले लेना है। व्हील पाना में आपको तीनों बोल्ट है, ये प्लानिटरी ट्रांसमिशन का तीनों बोल्ट खोल लेना है। ये खोल रहा है देखो दोस्तों, ये देखो अच्छे से फंसाना है आपको ताकि स्लिप ना हो। अगर स्लिप होगा तो आपको चोट पहुंच सकता है दोस्तों, इसलिए अच्छे से फंसाइएगा। और खुलने के बाद आप धीरे से एक एक जन पकड़े रहिएगा और बोल्ट निकालिएगा। उसको बोल्ट निकालने के टाइम पे ही आप पकड़े रहिएगा और उसको निकालिएगा दोस्तों। आराम से आराम से निकालना है ताकि आपको चोट ना लगे, नहीं तो ये ज़्यादा वजन होता है, क्या पता आपके पैर में भी लग सकता है दोस्तों। इसीलिए आपको सावधानी पूर्वक इसको निकाल लेना है दोस्तों। ये देखो ये नीचे रखे हैं, ये हो गया प्लानिटरी ट्रांसमिशन दोस्तों, याद रखिएगा। और दोस्तों इसको निकाल लेने के बाद हमको ये जो दिखा रहा हूँ, ये देखो, इसको बोलते हैं रिंग गियर, इसको रिंग गियर बोलते हैं। और रिंग गियर को निकालने के लिए हमको सबसे पहले चेकनट को निकालना पड़ेगा दोस्तों। ये देखो ये हो गया चेकनट, इसको चेकनट बोलते हैं। इसमें चौदह नंबर का गुटी पाना लगता है दोस्तों, उसको बोल्ट को खोलने के लिए। अभी ला रहे हैं, ये देखो खोल रहे हैं, खोल ढीला करके आपको घुमाते जाना है, लेफ्ट साइड घुमाते जाना है। ये घुमाते जाओ, घुमाते जाओ, घुमाते जाओ, अंदर आ मतलब बाहर निकल आएगा वो। बाहर आने के बाद आप आपको कहीं साफ जगह पे रख देना है। ये देखो दोस्तों साफ जगह पे रख दिया, ऐसे कार्टून बिछा के जो भी सामान निकाल रहे हैं उसको साफ जगह पे रखिएगा दोस्तों। और ये जो निकाल निकल गया उसके बाद चिकनट निकालने के बाद ये देखो ये हमारा जो बोल रहा था मैं, ये हो गया, देखो दोस्तों ये निकल आया। ये देखो, उसको निकालने के बाद हमको क्या करना है, बेरिंग को निकाल लेना है। अगर बेरिंग नहीं निकालेंगे तो भी अगर नीचे एक सरिया मतलब रॉड, बड़ा वाला रॉड फंसा के दो जन उठा के रखेंगे और एक जन पकड़ेगा, तीन जन लगता है दोस्तों इसको निकालने में, ये हब को निकालने में। और उसी टाइम आप बेरिंग को भी निकाल सकते हैं। और इसको सावधानी पूर्वक निकालना है दोस्तों और आराम से आराम से रखना है, क्योंकि ये ज़्यादा वजन रहता है दोस्तों, ये बहुत ही वजन रहता है, कोई भी प्रॉब्लम कर सकता है, खड़ा कर सकता है दोस्तों। इसलिए सावधानी से इसको निकालना है और नीचे रख देना है। फिर सरिया को, जो आपका सरिया होगा बड़ा वाला, उसको निकाल लेना है। ये देखो निकल गया, ये हमारा हब है, ये देखो दोस्तों निकल गया। उसको निकालने के बाद दिखेगा आपको ब्रेक शू। ये देखो दोस्तों दिख रहा है, ये ब्रेक शू है, टूटा हुआ है हमारा ब्रेक शू, इसीलिए चें चें आवाज़ कर रहा था, जो, जो कुछ पक्षी गगाने के जैसा या फिर कुछ घिस रहा है ऐसे आवाज़ करता है और ब्रेक नहीं लगता है, इसीलिए दोस्तों इसको निकालना पड़ा। और उसको निकालने के बाद ये देखो आपको फिट कर देना है। ये जो प्लेट है, चिकनट आता है, चिकनट जैसा आता है एक प्लेट, इसको फिट करके मतलब ब्रेक शू को फिट करके इसको फिट कर देना है और क्लिप घुसा के उसको मोड़ देना है क्लिप को दोस्तों। और उसको लगाने के बाद आपको हॉब को भी लगा लेना है। हॉब लगाने के बाद बेरिंग को भी लगा लेना है। इस वीडियो को मैं थोड़ा स्पीड कर दिया हूँ क्योंकि ज़्यादा लंबा हो जाएगा, उसीलिए दोस्तों स्पीड कर दिया हूँ। और हॉब लगाने के बाद बेरिंग लगाया, बेरिंग लगाने के बाद ये देखो दोस्तों ये भी लगा रहे हैं हमारा, ये लग गया। इसको लगाने के बाद हमको चिकनट को भी लगा लेना है दोस्तों। ये देखो चिकनट लगा रहे हैं। चिकनट जितना हो सके हाथ में घुमा लेना है। उसके बाद पंच के सहारे आपको ठोक ठोक के टाइट करना है। ये देखो ठोक रहे हैं और ठोक ठोक के टाइट करने के बाद टाइट करने के बाद आपको घुमा के देखना है, घिस तो नहीं रहा है। अगर घिस रहा है तो इसका मतलब ये होता है कि वो पकड़ रहा है और टाइट करना पड़ता है चिकनट को। ये देखो पाना में टाइट कर रहे हैं उस्ताद जी, टाइट हो गया। फिर घुमा के देखिए ढीला है तो सही है दोस्तों। उसके बाद ये प्लानेटरी ट्रांसमिशन को फिर वापस बैठा देना है दोस्तों। देख रहे हैं इसको भी दो जन उठा के बैठाएंगे क्योंकि ये भी भारी होता है, इसीलिए दोस्तों इसको दो जन उठा के बैठाएंगे आराम से। ये देखो लग गया, लगा रहे हैं। ये लगाने के बाद एक पेचकस ले लेना है और होल में फंसा के उसको मिला लेना है। जो ऊपर में जो जो खाफ है वो मिल जाए, मिल जाना चाहिए और बोल्ट फंस जाना चाहिए अच्छे तरह से दोस्तों। ये फंस गया बोल्ट और टाइट कर लेना है सबको बराबर बराबर थोड़ा थोड़ा टाइट मारने के बाद तीनों को आ, तीनों को बराबर थोड़ा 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 हाथ पे टाइट करना है। उसके बाद आपको जगरड़ लेना है और टाइट करना है दोस्तों, जितना हो सके जितना जाए उतना टाइट करना है, हद से ज़्यादा टाइट नहीं करना है दोस्तों, ज़्यादा टाइट सही नहीं है। ये देखो टाइट मार लिए, मैं नहीं दिखा रहा हूँ जगरड़ का, लेकिन जगरड़ में भी टाइट मारना पड़ता है। ये देखो ये थोड़ा ज़्यादा लंबा हो गया है यहाँ पर, लेकिन आपको समझा दे रहा हूँ मैं, पहले से बता दे रहा हूँ दोस्तों। उसको लगाने के बाद क्या करना है, आपको एक्सेल को घुसाना है दोस्तों। ये देखो एक्सेल है जो पकड़े हुए हैं, इसको एक्सेल बोलते हैं दोस्तों। एक्सेल को घुसाना है। ये देखो आराम आराम ये घुस जा रहा है एक्सेल हमारा। ये देखो दोस्तों घुसा रहे हैं एक्सेल। ये देखो अभी इसको बैठ के हिसाब से घुसाना पड़ता है दोस्तों, नहीं तो ये हटक जाता है, नहीं घुसता है। तो इधर बैठ के हम हिसाब से उसको घुसा घुसा रहे हैं। ये देखो घुस, अभी घुस जाएगा, देखना, उठा के थोड़ा आगे धकेल देंगे तो ये देखो घुस गया, ये बैठ गया हमारा एक्सल। और एक्सल बैठने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जो ये प्लानेटरी ट्रांसमिशन के ऊपर जो प्लेट है, ये छः छः, ये जो बोल्ट है छः बोल्ट का जो प्लेट आता है उसमें हल्का हल्का ग्रीस लगा लेना है। ये देखो दोस्तों वो प्लेट है जो बोल रहा था, इसमें पैकिंग आता है, इसलिए थोड़ा ग्रीस लगा के इसको लगाने के लिए बोल रहा था दोस्तों। प्लेट को लगा लेना है होल मैचिंग करके बराबर से, और सारे बोल्ट्स को घुसा देना है। बोल्ट लगाने के बाद ये देखो बोल्ट लगा रहा है, बोल्ट लगाने के बाद आपको टाइट मारना है हल्का हल्का, एक नीचे का मारा तो ऊपर का मारा, लेफ्ट का मारा तो राइट का मारा, ऐसे ऐसे करके हल्का हल्का मार देना है। उसके बाद राउंड टाइट कर देना है अच्छे से। टाइट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जो ऑयल निकाले थे आप, जो ऑयल इधर से जो ड्रेन किया हुआ है वो ऑयल को फिर भर देना है। ये देखो जैसे भर रहे हैं वैसे भर देना है, या फिर नया ऑयल भर देना है। अगर अच्छा नहीं है ऑयल तो नया ऑयल भर देना है। ऑयल भरने के बाद ड्रेन नट को टाइट कर देना है दोस्तों। और नट टाइट करने के बाद आपको जो चक्का है उसको लगा लेना है और आपका हो गया काम दोस्तों। और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।